अमीठी जिले में कोटेदारों पर हमेशा सही घरतौली करने का आरूप लखता रहा है जिसे सीधे तोर पर गरीब और ज़र्थमंदों को दिक्कत का सामना करना पर रहा है लोगडाउन की वज़े से जहां सारे धंदे बंध हैं ऐसे में अगर कोटेदार भी कम राशन तौलेंगे तो भला गरीब कैसे जियेगा इसी सचाई का पता लगाने के लिए न्यूस्टैमिनेशन की टीम भादर ब्लॉक में कई कोटेदारों से मिली और उससे घरतौली की वज़त जानने की कोशिश की लेकिन इस सवाल पर कोटेदारों ने जो जवाब दिया वो वाकई चौकाने वाला था नमस्कार मैं हूँ खुजू पांदे और आप देख रहे हैं न्यूस्टैमिनेशन की खास खबर ये मामला अमेठी चिले के भादर ब्लॉक का है जहां इलाकाई लोगों का आरोब है कि सरकारे राशन की दुकान पर कोटेदार हमेशा कम राशन तौलते हैं जिससे वक्त से पहले ही राशन खत्म हो जाता है गावालों का यहां तक आरोप है कि कई बार शिकार करने के बावजूद आख तारिक तक कोई कारवाइद ही हुई है वही निईस्टैमनेशन की टीम ने कोटेदा धरमेंद कुमार यादो से बात की जो कि ग्राम सबाब भागेपुर के कोटेदार है कोटेदार धर्मेंद कुमार यादब मानते हैं कि वो कम राशन तोलते हैं लेकिन इसके लिए वो गोदाम के अधिकार्यों को जिम्यदार मानते हैं धर्मेंद कुमार के मताबिक उन्हें उपर से ही राशन कम दिया जाता है इसे लिए वो कम राशन के लिए मजबूर है सुना आपने कोड़ेदार का साफ कहना है कि जब उन्हें ही कोडाम से कम राशन मिलता है तो भला वो कहां से पूरा राशन दे पाएंगे दूसरों वहीं दूसरी तरफ मानफ संसाधन की तरफ से नियुक्त किये गए करमचारी का कहना है कि हम धर्मकाटे से राशन लेकर आते ह जो इल्जाम लगा रहे हैं वो गलत है कोडे दारों का साफ आरोप है कि गुदाम से उन्हें कम राशन दिया जाता है जहां सरकार सब ही करीवों को राशन मुहया कराने का आदेश दे रही है तो वहीं दूसरी करा पूरा राशन ना मिलने की वज़ह से कोडे दार सुथ परिशान है आपको अबाड़ी वीडियो कैसे लगी कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं अगर आपे वीडियो फेस्बुक अदेश लाइक और फॉलो करें और अगर आपे यूटुब अदेख रते चानल को सब्सक्राब ज़रूर करें नमस्कार